जय हिंद जवानों, मैं Parveen Kataria आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, SSC GD के लिए हम आज से एक नई शुरुआत करने जा रहे हैं जो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। सर जी ऐसी क्या शुरुआत कर रहे हो? तो दोस्तों आज से हम SSC GD Constable की जो आपकी भर्ती है 2023-24 की जो आपकी भर्ती है उसके लिए आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं 30 दिन 30 पेपर। और ये 30 पेपर कौन से होने वाले हैं? ये आपके प्रीवियस ईयर पेपर होने वाले हैं। देखिए दोस्तों, मैं आपको एक बात बताता हूं, किसी भी एग्जाम के लिए साठ से सत्तर प्रतिशत, साठ से सत्तर प्रतिशत क्या होता है, उसका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस होती है उसके प्रीवियस ईयर पेपर की। और इस प्रीवियस ईयर पेपर में आज हम करने वाले हैं मैथ्स यानी गणित का प्रीवियस ईयर पेपर हम यहां पर कर रहे होंगे। और यहां पर यह सीरीज चलती रहेगी 30 दिन तक कंटिन्यू। इसी समय ये नंबर 1 है यानी पहला पेपर होने वाला है और ये 30 दिन तक चलने वाला है। अगर आप इन 30 दिन 30 पेपर कर लेते हो तो आपको क्या फायदा होगा, मैं आपको बताता हूं। अभी अगर आपकी यहां पर इस तरीके से तैयारी चल रही है ना ऊपर नीचे, इसमें एकदम से स्पीड बनेगी और ये ऊपर की तरफ जा रही होगी, यानी कि एक एरो के रूप में आपकी बढ़ रही होगी। इससे आपकी स्पीड बनेगी, नए नए टाइप के क्वेश्चंस आप सीखोगे और उनको सोल्व भी करोगे, ठीक है। और इसकी सारी की पीडीएफ है ना, डेली आपको अपनी पीडीएफ है वो टेलीग्राम पे मिल जाएगी, ठीक है। अब सर जी प्रैक्टिस कैसे करें? देखिए यहां पर दोनों चीजें आपकी हो रही है। एक तो मैं आपको सोल्व करवाने वाला हूं, तो सोल्व करवाएंगे तो जिनको नहीं आता वो स्टूडेंट सीख लेंगे, जिनको आता है उनकी प्रैक्टिस हो जाएगी, साथ साथ में उनको क्वेश्चंस खुद सोल्व करना है। अगर आपको क्वेश्चंस आता है तो आपको सोल्व करना है, नहीं आता तो आपको क्वेश्चंस को सीखना है। इस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे और ये बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है। एक बात बता देता हूं पहले ही कि 2024 वाली भर्ती है ना, ये बहुत बड़ी भर्ती होने वाली है SSC GD की। फिर इसके बाद पता नहीं कब आएगा। जो आपका फौजी बनने का सपना है, अगर आप उसको पूरा करना चाहते हो तो जी जान से मेहनत में लग जाइए, ठीक है। और कंटिन्यू 11 बजे आपको आना है डेली, 30 दिन 30 पेपर हम करने वाले हैं। अब ये पेपर कब का होने वाला है मैं आपको बता देता हूं। 16 जनवरी 2023 को जो पेपर हुआ था इवनिंग शिफ्ट में, उस पेपर को हम यहां पर कर रहे होंगे, ठीक है। तो चलिए मोटिवेशन से इसकी शुरुआत कर लेते हैं। वैसे तो बहुत ज्यादा मोटिवेट आप हो चुके होंगे, आपके अंदर इस वीडियो को देखने के लिए एनर्जी पहले से ही भर चुकी होगी, लेकिन फिर भी एक नई मोटिवेशन आपके अंदर और डाल देते हैं थोड़ा सा कि मंजिलें बड़ी जिद्दी होती हैं। क्या है कि मंजिलें बड़ी जिद्दी होती हैं, हासिल कहां नसीब से होती हैं, मंजिलें क्या होती हैं, बड़ी जिद्दी होती हैं, हासिल कहां नसीब से होती हैं, ठीक है, मगर वहां तूफान भी हार जाते हैं जहां कश्तियां जिद पर होती हैं। और इस बार हमारी जिद है कि हमें एसएससी जीडी में सिलेक्शन लेकर जो हमारा फौजी बनने का सपना है, जो फौज की खाकी वर्दी पहनने का सपना है, उसको हम यहां पर पूरा कर रहे होंगे। जो आपके माता पिता का सपना है उसको हमें पूरा करना है, ठीक है। काफी एनर्जी आ गई। चलो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आपके सामने है, सोल्व करने की कोशिश कीजिए। अब और एक बात और बता देता हूं, इसमें आप सभी जानते हो कि 20 क्वेश्चंस होते हैं, एक क्वेश्चन 2 नंबर का होता है, यानी 40 नंबर का आपका मैथ आता है, ठीक है। तो इसमें आपको 20 में से 20 क्वेश्चन सोल्व करने की कोशिश करनी है और लास्ट में कमेंट करके बताना है कि आपके कितने क्वेश्चंस सही हुए हैं। ओके जी, इतनी बात सभी को समझ में आ गई। अब सबसे पहले क्वेश्चंस पढ़िए। देखिए मैथ को सोल्व करने का सबसे आसान तरीका यही होता है, ठीक है, सबसे बेस्ट तरीका यही होता है कि आप क्वेश्चंस को पहले अच्छे से पढ़ लो। अगर आपने क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ लिया तो आधा क्वेश्चंस आपका वहीं पे सोल्व हो जाता है। देखिए क्या है कि एक ही दिशा में 110 किलोमीटर प्रति घंटा और 90 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही दो ट्रेनें चौवन सेकंड में एक दूसरे को पार कर जाती हैं। इसका मतलब है कि दो ट्रेन चल रही हैं, लेकिन दोनों क्या कर रही हैं, एक ही दिशा में चल रही हैं। लिखा हुआ है ना कि एक ही दिशा में, तो दोनों एक ही दिशा में चल रही हैं। एक की जो स्पीड है वो 110 है, एक की 90 है, और चौवन सेकंड में एक दूसरे को पार करती हैं। अगर आपको पता होगा, मैंने आपको बताया हुआ है कि अगर ट्रेनें हैं, दोनों ट्रेनें एक ही दिशा में चल रही हैं, तो जो उनकी स्पीड होगी वो क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएगी। जो उनकी स्पीड क्या होगी, माइनस हो जाएगी, यानी घट जाएगी, क्योंकि भाई एक ही तरफ जा रही है तो स्पीड कम हो जाएगी। कितने की स्पीड से चल रही है, 110 की से, दूसरी कितने की, 90 की से, तो दोनों का अंतर घट गई तो कितनी आ गई, 20 किलोमीटर प्रति घंटा क्या आ गई, उनकी स्पीड आ गई। अब क्या बोला गया, कितने सेकंड में एक दूसरे को पार करती हैं, चौवन सेकंड में। यहां पर किलोमीटर, यहां पर किलोमीटर प्रति घंटा है, यहां पर सेकंड है, तो हमें क्या बनाना पड़ेगा, इसको मीटर पर सेकंड में बनाएंगे। तो 20 को मीटर पर सेकंड में बनाएंगे। मैंने क्या बताया था कि हमें छोटा बनाना है, किलोमीटर क्या होता है, बड़ा होता है, हमें छोटा बनाना है तो पांच बटे अठारह से गुना करेंगे, पांच बटे अठारह हमने यहां पर लिख दिया।
यहां से कितना आ गया, ये आ गया सौ बटे अठारह आ गया, सौ बटे अठारह मीटर पर सेकंड। काटना चाहो इसको काट सकते हो, ठीक है, इसको काटेंगे दो से नौ पे और दो से काटेंगे पचास पे, पचास बटे नौ मीटर पर सेकंड यहां पर क्या आ गई, इसकी स्पीड आ गई। ओके, अब क्या बोला कि पार कितने समय में किया है, चौवन सेकंड में उसने पार किया है, ठीक है। एक सेकंड में पचास बटे नौ मीटर जाती है तो चौवन सेकंड में कितनी दूरी तय करेगी। अब चौवन को पचास बटे नौ कर दो, नौ छिकी चौवन कितना आ गया, तीन सौ मीटर। तो कुल दूरी कितनी होगी, तीन सौ मीटर की दूरी तय होगी। अब हमसे पूछा क्या गया वो देखिए, यदि पहली ट्रेन की लंबाई 130 मीटर हो तो दूसरी ट्रेन की लंबाई ज्ञात कीजिए। अब ट्रेन एक दूसरे को पार कर रही है तो दोनों की लंबाई को पार करती है, दोनों की लंबाई अपने पास कितनी आ गई, 300 मीटर आ गई, उसमें से एक की कितनी है 130, तो 300 में से एक की अगर हम माइनस कर देंगे तो दूसरी की अपनी आ जाएगी, जो क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। तो हमसे यही पूछा कि दूसरी ट्रेन की लंबाई क्या होगी, वो हो जाएगी 170 मीटर। ऑप्शन नंबर डी क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, मैंने बिल्कुल बेसिक से आपको समझाया है ताकि जिस स्टूडेंट को नहीं समझ में आता, जिन्होंने पहले हमसे नहीं पढ़ा हुआ होता है, ताकि वो भी सोल्व कर ले। पर जिसने हमसे पहले पढ़ रखा वो तो बड़ी स्पीड से सोल्व कर लेगा, लेकिन जो नया स्टूडेंट है, जो पहली बार तैयारी कर रहा है, उसको भी समझ में आना चाहिए। तो मैंने बिल्कुल आसान तरीके से आपको समझा दिया है, अब बिल्कुल आपके दिमाग में ये सेट हो जाएगा। ओके, कोई डाउट, कोई दिक्कत मेरे हिसाब से नहीं होगी। बस इसमें क्या याद रखना है कि अगर दोनों एक ही तरफ जा रही हैं तो क्या हो जाती है, स्पीड माइनस हो जाती है, और दोनों विपरीत चलती हैं, एक इधर जा रही है एक इधर जा रही है, तो स्पीड क्या हो जाती है, प्लस हो जाती है। ओके, चलो आप दूसरे क्वेश्चंस पे चलते हैं। इस टाइप के क्वेश्चंस आपको पता है कि अभी ज्यादा पूछे जाने लगे हैं, ज्यादा पूछे जाने लगे हैं तो कोई बात नहीं, हमें ज्यादा सोल्व कर लेंगे। सोल्व कीजिए। इसको सोल्व करने का तरीका क्या है, वी बोर्ड मास। कौन सा तरीका अपना, वी बोर्ड मास है, ठीक है, ये वाला है, और इसको फॉलो करो और आंसर निकल जाएगा। बस कुछ नहीं करना, बहुत ही आसान तरीके से करना है। सबसे पहले क्या है, बड़े वाले ब्रैकेट के अंदर जो ब्रैकेट है छोटे वाले, उनको हमें सोल्व करना है। तो इसको सोल्व करते हैं सबसे पहले। तो 16 में से 4 गया कितना आ गया, 12 आ गया। 16 में से 4 गया कितना आ गया, 12 आ गया। तो बड़े वाले ब्रैकेट के अंदर छोटे वाले को सोल्व किया, कितना आ गया, 12 आ गया अपना। इतना सभी को समझ में आ गया। उसके बाद क्या है, भाग है तो हम भाग लिख देंगे। ओके, फिर इस छोटे वाले को सोल्व करेंगे। 2 की पावर 2 क्या होती है, 2 की पावर 2 कितनी होती है, 4 होती है, 4 हमने लिख दिया। 2 की पावर 2 कितनी होती है, 4 होती है।
ठीक है, और प्लस में दो, तो ये कितना हो जाएगा भाई, दो की पावर दो चार, और प्लस में दो कितना हो गया, छह हो गया। यानी कि इस पूरे के स्थान पर हम यहां पर छह लिख सकते हैं, ठीक है, छह लिख सकते हैं ना, इस पूरे के स्थान पर क्या लिख सकते हैं, छह लिख सकते हैं। तो हम यहां पर क्या लिख देंगे, छह लिख देंगे, ब्रैकेट बंद। अब ये पूरा सोल्व हो चुका है, यहां से आ गया बारह, क्योंकि सोलह में से चार गया बारह आ गया, भाग का निशान, भाग का निशान, यहां पर चार प्लस दो छह आ गया, ये आ गया। अब इसको सोल्व करेंगे तो बारह को छह से भाग देंगे, कितना आएगा, दो आएगा। तो यानी इस पूरे ब्रैकेट को सोल्व करने पर कितना प्राप्त हो रहा है अपना, दो प्राप्त हो रहा है, ठीक है। अब इसके बाहर क्या है, छह है, तो छह प्लस दो, उधर क्या है, माइनस दो है, प्लस प्लस वाले जुड़ जाते हैं तो छह और दो कितना हो गया, आठ हो गया, माइनस में दो है तो आठ में से दो गया कितना आ गया, छह आ गया। ये अपना आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। इसमें सबसे पहले आप सभी को पता कुछ नहीं करना भाई, पहले छोटा ब्रैकेट सोल्व करो, फिर अपने को बड़ा ब्रैकेट सोल्व करना है, ठीक है। उसके बाद जो बाहर वाले थे उसको लिखा और अपना आंसर निकल के आ गया, बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। ये तो बिल्कुल सिंपल है, सभी ने कर दिया होगा, मुझे पता है। ये वाला क्वेश्चन देखो, ठीक है, ये भी बहुत आसान है, इसको दो तरीके से आप कर सकते हो, जो भी तरीका आपको पसंद आए उससे आप कर सकते हो। क्या है, पहले क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ो, क्योंकि जब तक क्वेश्चंस को पढ़ोगे नहीं तो सोल्व कैसे करोगे। सोल्व करने का यही तरीका बताया कि क्वेश्चंस को आपको अच्छे से पढ़ना है, ठीक है, और खुद सोल्व करना है। क्या ऐसा नहीं खुद सोल्व करना है, तभी पता चलेगा कि आप सोल्व कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे। देखिए क्या है कि एक हेयर ड्रायर का अंकित मूल्य है दस हजार पांच सौ पचास रुपए है, दुकानदार इस पर अठारह प्रतिशत का डिस्काउंट या छूट ऑफर करता है, तो इसका विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो इसका विक्रय मूल्य अपने को बताना है। अब देखिए क्या है भाई, दस हजार पांच सौ पचास क्या हो गया, इसका अंकित मूल्य हो गया, अठारह प्रतिशत की छूट दे रहा है, तो एक तो यह तरीका है। क्या तरीका है कि भाई दस हजार पांच सौ पचास का अठारह प्रतिशत निकालो, उसको इसमें से माइनस कर दो, आपको पता चल जाएगा कितने में बेचा है। क्यों? क्योंकि आपसे पूछा है कि इसका विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। बहुत ही आसान है वैसे तो, बस सिर्फ इसमें क्या करनी है, कैलकुलेशन करनी है। दूसरा तरीका क्या है कि भाई दस हजार पांच सौ पचास रुपए क्या इसका अंकित मूल्य है, अठारह प्रतिशत की छूट दे रहा है, भाई सौ प्रतिशत होता है कोई भी, उसमें से अठारह प्रतिशत की छूट दे रहा है तो कितना बचा, बयासी प्रतिशत मूल्य बचेगा उसका, और उसी मूल्य पर वो बेचेगा। तो इसका आप डायरेक्ट बयासी प्रतिशत भी निकाल सकते हो, तो ये यहां पर डायरेक्ट आंसर निकल जाएगा। इन दोनों तरीके में से जो भी अच्छा लगे आप कर सकते हो।
जीरो से जीरो कैंसिल हो गई, ठीक है। अब क्या करना है, पांच दूनी दस, पांच से काटेंगे पांच दूनी दस, पांच एकम पांच, पांच एकम पांच, दो से काटेंगे तो कितना आ जाएगा ये आपका इकतालीस। गुना करो। अब देखिए, अब देखिए स्मार्ट अप्रोच क्या होती है। अगर इसको और इसको गुना करने जाओगे तो थोड़ा समय लगेगा, थोड़ा नहीं बहुत ज्यादा समय लग सकता है कुछ स्टूडेंट को। तो सर जी इसको आसान कैसे करें? सबसे पहले इकाई का अंक चेक करके देखो, अगर एक में है तो आंसर कर दोगे, दो में है तो फिर गुना करना पड़ेगा। एक को अगर हम एक से गुना करेंगे तो क्या आएगा, एक ही आएगा। इकाई का अंक एक होना चाहिए, ना इसमें है ना इसमें है ना इसमें, सिर्फ इसमें ही इकाई का अंक एक है, तो यही क्या बन जाएगा, अपना आंसर बन जाएगा। कैलकुलेशन को थोड़ा छोटा हम इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। और भाई पेपर में सोल्व करने का तरीका यही होता है, क्या कि पेपर में सोल्व करने का तरीका यही होता है, कैलकुलेशन को हमें छोटा करना पड़ेगा। इसी से क्या होगी, हमारी स्पीड बनेगी और हम पूरे पेपर को सोल्व कर पाएंगे, ठीक है। बाकी तो गुना तो आप खुद कर ही लोगे, इतना तो पता ही है, ठीक है। तो गुना तो अब मैं सिखाऊंगा नहीं आपको। ये वाला देखो क्वेश्चन देखिए, सोल्व करने की कोशिश कीजिए सभी, ठीक है। निकालिए क्या है कि मोहन और सोहन ने एक संपत्ति में क्रमशः तीन हजार और चार हजार रुपए का निवेश किया, ठीक है। दो दोस्त है भाई, एक है मोहन और एक है कौन है, सोहन है। मोहन और सोहन है, तो यहां पर लिख लेते हैं, एक दोस्त कौन है, मोहन है, दूसरा दोस्त कौन है, सोहन है। ओके, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि दिया ही गया है तो इसमें कुछ दिक्कत क्या हो सकती है। इसने कितने रुपए लगाए, तीन हजार रुपए लगाए। इसने कितने रुपए लगाए, चार हजार रुपए लगाए हैं। ओके, तो छह महीने के बाद सोहन ने निवेश की गई राशि निकाल ली। किसने निकाल ली है भाई, सोहन ने। तो इसका मतलब सोहन कितने महीने तक रहा, छह महीने तक रहा, ठीक है। यदि वर्ष के अंत में लाभ हो रहा है तो इसका मतलब है कि जो मोहन है वो पूरे के पूरे वर्ष तक रहता है, तो बारह के बारह महीने रहता है। तो इसने कुल कितने लगा दिए, एक चार हजार लगाए थे, छह महीने के लिए लगाए तो चौबीस हजार हो गए। इसने बारह महीने के लिए लगाए तो कितने हो गए, छत्तीस हजार हो गए। दोनों ने जो लगाए वो रेशियो तीन जीरो से तीन जीरो, बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस। तो किस अनुपात में लगाया है, तीन अनुपात दो के अनुपात में लगाया है। अब लाभ कितने का हुआ, पांच सौ चालीस का। पांच सौ चालीस का हुआ, टोटल अनुपात कितना, पांच। पूछा किसका है, तो मोहन द्वारा, मोहन कौन सा है, ये वाला, अनुपात कितना, तीन, तो तीन का मान निकाल दो। पांच से काट देंगे, पांच कम पांच, जीरो पांच अंठे चालीस, कितना आ गया, तीन सौ चौबीस यहां पर आ जाएगा, जो ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है।
ठीक है, आपसे इसका पूछता, सोहन का पूछता, तो यहां पर तीन के स्थान पर हम क्या लिख देते, दो लिख देते। ठीक है भाई, छह महीने तक रहा, ये बारह महीने तक रहा, टोटल इतने रुपए लगाए, इनका अनुपात आ गया। जिस अनुपात में रुपए लगाए होते हैं उसी अनुपात में लाभ मिलता है। टोटल कितना, पांच अनुपात, टोटल रुपए कितने, 540। पांच का मान 540, मान कितने का निकालना है, तीन का, क्योंकि हमें मोहन का निकालना था, तो 324 आ गया। सोहन का निकालना होता तो तीन के स्थान पर दो लिख देते। ठीक है, और भाई आंसर चेक करना चाहते हो तो मैं आंसर भी चेक करवा देता हूं। ऑप्शन नंबर डी क्या है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये देखो ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, चलो इसको निकालो क्वेश्चंस को। जब तक आप खुद सोल्व नहीं करोगे ना, मजा नहीं आएगा। ट्राई करो, आए या ना आए वो अलग बात है, नहीं आएगा तो मैं समझाने के लिए हूं ना, मैं आपको समझा रहा हूं ना। ये क्लासेज, ये सीरीज की शुरुआत हमने क्यों की है, इसीलिए की है कि हम आपको समझा सकूं, आपको सिखा सकूं। ठीक है, लेकिन खुद सोल्व करने की ट्राई करो, तभी निकलेगा, तभी हम चीजें को सीख पाएंगे। नहीं आता, पहली बार कर रहे हो कोई दिक्कत नहीं, करके तो देखो कहां गलती होती है, उसको सीखोगे फिर। ठीक है, ऐसा ही मजा आएगा। देखो क्या है कि एक विश्वविद्यालय में इंजीनियरिंग, प्रबंधन और विज्ञान की सीटों का अनुपात सात अनुपात आठ अनुपात नौ है। कितना है, सात अनुपात आठ अनुपात नौ के अनुपात में है, ये इन्होंने बोल दिया है। उसके बाद बोला गया कि इन सीटों को क्रमशः बीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत और साठ प्रतिशत की वृद्धि करने का प्रस्ताव है, तो बढ़ी हुई सीटों का अनुपात क्या होगा। अब देखिए बीस प्रतिशत निकालना है, हम सात का बीस प्रतिशत निकालेंगे थोड़ा हार्ड बन जाएगा, तो अपने को आसान बनाने के लिए क्या कर सकते हैं, सभी को दस से गुना कर सकते हैं क्योंकि अनुपात में है, दस से गुना करेंगे तो दस से कट भी जाएगा, अनुपात पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अनुपात पे फर्क नहीं पड़ना चाहिए, एक ही संख्या से आप गुना कर सकते हो। तो इसको हम सत्तर कर सकते हैं, तो ये कितनी हो जाएगी अस्सी, ये नब्बे। अब ऐसे सौ से भी कर सकते हो, इसको सात सौ, इसको आठ सौ, इसको नौ सौ भी कर सकते हो, कितने से कर लो, बस आपको क्या है प्रतिशत निकालना थोड़ा आसान बन जाएगा। अब क्या है बीस प्रतिशत हो रहा है, अब सत्तर का बीस प्रतिशत कितना होगा भाई, सत्तर का बीस प्रतिशत कितना होता है, चौदह होता है। इसी तरीके से निकालते हैं हम, कितना हो गया चौदह, तो इसका मतलब पहले सत्तर थी तो चौदह उसमें जोड़ देंगे, कितनी होगी अभी चौरासी हो गई। फिर क्या हो रहा है तीस प्रतिशत की वृद्धि हो रही है, अस्सी का तीस प्रतिशत निकालोगे तो कितना हो जाएगा चौबीस होता है। ठीक है, चौबीस होता है, चौबीस इसमें जोड़ेंगे, चौबीस इसमें जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ चौदह हो जाएगा। ठीक है, सॉरी, अगर इसमें हम चौबीस जोड़ेंगे तो अस्सी और बीस सौ, ठीक है, कितना हो जाएगा एक सौ चार हो जाएगा।
एक सौ चार हो गया। ओके, अब इसका कितना, साठ, साठ प्रतिशत कितना होता है भाई, दो जीरो हटा दो और गुना कर दो, नौ छिकी चौवन, चौवन इसमें जोड़ दो, ये हो जाएगा कितना, एक सौ चौवालीस हो, एक सौ चौवालीस हो जाएगा ये, ठीक है, एक सौ चौवालीस। बस इसको काट दो, अपना अनुपात निकल के आ जाएगा। किससे कट रहा है, चार से काट दो, इक्कीस चौके चौरासी, इसको चार से काटेंगे चार दूनी आठ, चार छिकी चौबीस, इसको चार से काटेंगे चार तीय बारह, चार छिकी चौबीस। किसमें है ये, ऑप्शन नंबर डी में है, तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, कुछ नहीं करना, जो ये सीटों की संख्या थी ना उसमें जैसे जैसे बोला बीस, तीस और पचास प्रतिशत बढ़ाया है और जो आया उसको काट दिया, अपना अनुपात निकल गया। ये देखो क्या है, उस शंकु का आयतन ज्ञात कीजिए जिसकी ऊंचाई 24 सेंटीमीटर और त्रिज्या 14 सेंटीमीटर है। बहुत ही आसान है, जिनको लगता है ना सर जी मेंसुरेशन वाले जो एडवांस मैथ वाला है वो हार्ड आता है, देखो क्या हार्ड है, बिल्कुल भी नहीं है। जिसको शंकु का आयतन पता है वो इसका आंसर निकाल सकता है। शंकु का आयतन कितना होता है, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, यही तो होता है शंकु का आयतन। लिख दो बस, एक बटे तीन पाई का मान कितना होता है बाईस बटे सात, आर कितना दिया गया है, आर का मतलब होता है रेडियस त्रिज्या, फोर्टीन दिया गया है, दोनों को गुना कर देंगे। साथ में एच कितना दिया गया है चौबीस, तो ये चौबीस कर देंगे, ठीक है, चौबीस ही है ना ये, ओके ठीक है। अब सात से काटो, सात दूनी चौदह, तीन से काटो तीन अंठे चौबीस। अब क्या करना है, बस गुना करना है और अपना आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। इकाई का अंक देखेंगे तो भाई इसमें तीन में आठ दिया गया है तो दो तो होगा नहीं, ठीक है। तो क्या करना है अपने को, बाईस दूनी कितना हो गया चौवालीस गुना चौदह और गुना में आठ, ये अपने को करना है, ठीक है। इसको गुना करो तो कितना आएगा, आठ चौके बत्तीस, चार दूनी आठ, तो ये तो आंसर होगा नहीं, इनमें से होगा। तो कर दो भाई इसको, चौवालीस को हमें किससे किससे करना है, अस्सी और बत्तीस, एक सौ बारह से गुना कर दो, कितना आ जाएगा आठ चार चार, इधर से चार चार आठ, आठ दो नौ पांच, ठीक है, चार ही आएगा, four nine two eight, option number B correct answer हो गया। बस गुना करना, ठीक है। कुछ नहीं था इसमें, कुछ भी नहीं था। जिसको ये पता है ना एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर होता है, होता है शंकु का आयतन, इसमें बस फॉर्मूले जिसके याद हैं, क्षेत्रमिति में जिसके फॉर्मूले याद हैं वो आराम से कर लेगा। इसमें शंकु का पूछता है, ठीक है, बार बार रिपीट होता है तो याद कर लो इसको। अगला देखो क्वेश्चंस, निकालो इस क्वेश्चन को, निकालिए कि अंजलि द्वारा, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत कम स्टूडेंट इसको सोल्व कर पाएंगे। जो स्टूडेंट दिमाग लगाएगा वो ही इसको सोल्व कर पाएगा। चलो निकालने की कोशिश करो, ठीक है। यहां पर स्टूडेंट है वो निकालने की आप कोशिश कीजिए, कोशिश कीजिए यहां पर, तभी पता चलेगा कि हाँ आप चीजें कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे। ओके, निकालिए, नहीं निकल रहा है कोई दिक्कत नहीं है, हम समझाएंगे आपको कि अंजलि द्वारा एक कार्य को पूरा करने में लिया गया समय रोन द्वारा लिए गए समय से चार गुना है और जॉन द्वारा लिए गए समय से तीन गुना है। तो तीन लोग हैं, कौन कौन है? एक तो अंजलि जी हैं, ठीक है, तो एक तो अंजलि जी होगी, दूसरा कौन है? रोन है, और तीसरा कौन है? जॉन है। ओके जी, अब क्या बोला, अंजलि जी हैं वो रोन से चार गुना समय लेती हैं और जॉन से तीन गुना समय लेती हैं। कितना? तीन गुना। तो इसका बारह आ गया, तो जॉन से तीन गुना ले रही है और इनसे चार गुना ले रही है, चार तीन बारह, तीन चौके बारह हो गया ना, तीन गुना चार गुना। अब क्या पूछा गया, वे तीनों एक साथ कार्य करते हैं तो पूरा काम है वो चार दिन लगाते हैं। अब ये सभी देखो, ये बारह, ये तीन और चार, ठीक है, एलसीएम कितना आ गया बारह, यहां से बारह कम बारह, तीन चौके बारह और चार तीन बारह। तीनों की काम करने की क्षमता कितनी आ गई? आठ आ गई। यानी कि एक दिन में कितना काम करते हैं या आठ काम करते हैं। पूरा काम कितने दिनों में कर दिया इन्होंने? चार दिन में कर दिया। जब एक दिन में आठ काम करते हैं तो चार दिन में कितना काम कर देंगे ये? बत्तीस काम कर देंगे, ठीक है। उसके बाद क्या है, तो अकेले रोन द्वारा कितना कार्य किया गया। अब रोन की क्षमता कौन सी है? रोन ये है भाई तीन वाला, इसकी क्षमता एक दिन में कितना काम करता है? चार काम। तो बत्तीस काम को एक दिन में चार काम करता है तो कितने दिन में कर देगा? आठ दिन में कर देगा। कितने दिन में? आठ दिन में। तो option number B correct answer हो गया। और जिसको लगता है सर जी पता नहीं आंसर सही है या नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी है करेक्ट आंसर है, देख सकते हो, ठीक है। बाकी आपको पीडीएफ तो मिलेगी ही टेलीग्राम पे, वहां पर और देख सकते हो। बात समझ में आ गया? ठीक है, थोड़े अच्छे लेवल का था, ठीक है, थोड़ा अच्छा था जिसमें आपको दिमाग लगाना था। क्या दिमाग लगाना था कि भाई ये जो लिख लेगा स्टूडेंट वो सोल्व कर लेगा। कैसे लिखा, ये बारह ही क्यों लिखा, ठीक है, ऐसे लिखते कि रो, आपको ऐसे भी लिख सकते हो इसको कि रोन से चार गुना कर रही है तो रोन एक है तो ये चार हो गया। जॉन से तीन गुना कर रही है, ठीक है, तो जॉन से तीन गुना कर रही है तो अब ते क्या करना पड़ेगा अपने को, भाई इससे तीन गुना क्या करेगा, चार तीन गुना नहीं हो सकता, तो इसलिए हमने बारह माना, चार और तीन का, ठीक है, इस तरीके से। और बाकी तो बेसिक टाइम एंड वर्क की मैंने पूरी की पूरी बेसिक क्लास करवाई हुई है, वो देख लो, पूरा चैप्टर पढ़ाया हुआ है, ठीक है, पता है ना, जीरो टू हीरो से पढ़ाया हुआ है आपको, ठीक है, तो वो देख लो।
सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। देखिए क्या है कि 624 लीटर के मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात कितना है, पांच अनुपात तीन है। कितना अनुपात है और किसका है, मिल्क एंड वाटर का अनुपात दिया गया कितना, पांच अनुपात तीन दिया गया है। टोटल कितना है, 624 लीटर है। टोटल कितना है, 624 लीटर है। तो 624 लीटर है, ये आठ अनुपात में है, ठीक है। तो एक अनुपात का मान कितना आ जाएगा, अंठे अंठे चौसठ, आठ सात छप्पन, ठीक है, छह अंठे अंठे चौसठ, यानी अठहत्तर लीटर है एक अनुपात का मान। आगे क्या बोला गया कि दूध और पानी का अनुपात पांच अनुपात चार करने के लिए मिश्रण में कितना पानी मिलाना है। अब कितना है, पांच अनुपात चार करना है। कितना करना है, पांच अनुपात चार करना है। तो कितना पानी मिलाना चाहिए अपने को, ये बताओ, ठीक है। तो इसका मतलब पानी मिला रहे हैं तो दूध तो सेम रहेगा, क्या है भाई, दूध तो सेम रहेगा, ठीक है, मिल्क है वो अपना सेम रहेगा। तो अठहत्तर एक अनुपात का मान है, तो पांच अनुपात का मान क्या हो गया, पांच अनुपात का मान कितना हो जाएगा यहां पर, ठीक है, यहां पर पांच अनुपात का मान कितना हो जाएगा, ठीक है, तो अठहत्तर गुना पांच कर दो तो ये पांच का मान ही रहेगा। अब इसमें तीन से चार कर रहे हैं, यानी एक अनुपात बढ़ा रहे हैं, एक अनुपात का मान कितना अठहत्तर है, तो अठहत्तर लीटर पानी मिलाया जाएगा, ठीक है। इसको थोड़ा स्मार्ट तरीके से करेंगे तो कैसा आ जाएगा, ये अठहत्तर लीटर है वो आपका आ जाएगा। देखो निकालो, समझ में आ गया अच्छी बात है, नहीं समझ में आया दोबारा बता देता हूं। चाहिए जैसे हम यहां पर कर रहे हैं ना वैसे भी कर सकते हो कि भाई अठहत्तर गुना पांच कर लो, कितना आ गया, आठ पंजे चालीस, चार पैंतीस, चार तीन सौ नब्बे, तीन सौ नब्बे है वो पांच का मान है, चार का मान कितना होगा जो लिखेंगे, यहां पर तीन का मान था, एक अनुपात बढ़ाना है तो क्या कर देंगे भाई, एक अनुपात का मान तो अपने पास अठहत्तर है ही, ठीक है। इससे क्या होगा, थोड़ा स्पीड से निकल जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर दसवां देखो, ठीक है, अभी आधा ही पेपर हुआ है, पूरा नहीं हुआ, भागने की कोशिश मत करना, पूरे के पूरे पूरे बीस के बीस क्वेश्चन सोल्व करने हैं अपने को। निकालो कि एक मोबाइल फोन का अंकित मूल्य दस हजार है, बहुत ही आसान है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाओ, बहुत ही आसान है आपके लिए। कि एक मोबाइल फोन का अंकित मूल्य कितना है, दस हजार रुपए है, तो दुकान के मालिक ने दस प्रतिशत की छूट की घोषणा की, तो भाई दस हजार रुपए है, उस पर क्या किया, दस प्रतिशत की छूट दे दी, तो इसका मतलब है कि हजार रुपए की छूट दे दी, तो कितना आ गया, नौ हजार रुपए बच गया उसका मूल्य, कि नौ हजार में बेच रहा है। लेकिन फिर क्या हुआ, लेकिन ग्राहक के और अधिक अनुरोध पर, कई होता है ना कि छूट देने के बाद भी बोलते हैं भाई थोड़ी और छूट कर दे यार, भाई तेरे परमानेंट ग्राहक है, डेली तेरी दुकान पे आते हैं, इस तरीके से बोलते हैं ना। तो उन्होंने क्या किया, उसने नगद छूट देने के बाद उसे आठ हजार पांच सौ में बेच दिया। ओके, तो नगद छूट आपको पता नहीं है भाई, छूट देने के बाद नौ हजार रुपए में बिक रहा था, लेकिन उसने बोला चल ठीक है मैं तेरे कहने पे छूट कर रहा हूं, तू मुझे आठ हजार पांच सौ रुपए दे दे। बेचना कितने में था छूट के बाद? नौ हजार में, आठ हजार पांच सौ में बेचा, यानी कितने की छूट दी उसको? पांच सौ रुपए की छूट दी है उसने। अब पूछा नगद छूट कितनी है? भाई ये पांच सौ रुपए की क्या नगद छूट है, कितने पैसे है? नौ हजार में से ही तो दी है, तो बटे में नौ हजार, प्रतिशत के लिए सौ, तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल, ठीक है, कट रहा है नहीं कट रहा, तो पचास बटे नौ आ गया, नौ पंचे पैंतालीस, पंचे पैंतालीस आ गया, पांच, नौ पंचे पैंतालीस, पांच पॉइंट पांच आ गया, किसमें है? ना इसमें है, ना इसमें, ना इसमें है, यही आंसर हो गया। ठीक है, बस ऐसे करना है। ओके, समझ में आ गया। और कोई भी डाउट रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में बता देना, अगली क्लास में मैं उसको सोल्व कर दूंगा, क्योंकि क्लास तो अपनी डेली आएगी, डेली हम पेपर सोल्व करेंगे। तो कोई भी क्वेश्चंस में अगर आपको थोड़ा बहुत भी डाउट रह जाता है, क्योंकि हम देखिए थोड़े हिसाब से ही सोल्व करवा रहे हैं, अगर आप बोलोगे अगली क्लास में और भी बहुत बेसिक से सोल्व करवा देंगे, बहुत ही जीरो लेवल से, ठीक है, जैसे आप बोलोगे वैसे कर देंगे, लेकिन बता देना कमेंट सेक्शन में, बताओगे तभी हमें पता चलेगा। देखो क्या है कि एक विद्यालय प्रबंधक चालीस दिनों में एक विद्यालय भवन का निर्माण करते हैं। दिमाग, जो भी दिमाग लगाएगा बहुत ही आसान है। लैंग्वेज बहुत बड़ी दिख रही है, लैंग्वेज है वो बहुत बड़ी दिख रही है, लेकिन क्वेश्चंस का सॉल्यूशन बहुत छोटा है, बिना पेन के भी कर सकते हो, इतना छोटा है, बस क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ो और थोड़ा सा दिमाग लगाओ। क्या है कि एक विद्यालय प्रबंधक चालीस दिनों में एक विद्यालय भवन बनाने का निर्णय करते हैं, ठीक है, तो शुरुआत में सौ आदमी लगाते हैं और पैंतीस दिनों के बाद अन्य सौ आदमी को नियुक्त करता है, तो निर्धारित समय के भीतर निर्माण पूरा करता है, ठीक है। तो यदि उसने अतिरिक्त आदमियों को काम पर नहीं लगाया होता तो विद्यालय भवन कितने दिनों की देरी से बनकर तैयार होता, यह आपको बताना है। दिमाग लगाओ, सोल्व हो जाएगा भाई। चालीस दिन में पूरा करना है, कितने दिन में पूरा करना है? चालीस दिन में पूरा करना है। तो उसने क्या किया, सौ आदमी लगाए, लेकिन पैंतीस दिन तक उन्होंने काम किया, ठीक है। उसके बाद उसको लगा कि भाई चालीस दिन में पूरा काम नहीं होगा, तो उसने सौ आदमी और लगा दिए, यानी अब टोटल दो सौ आदमी काम कर रहे हैं। और अगले पांच दिन में क्या हो गया, कार्य समाप्त हो गया, क्योंकि चालीस दिन में उन्होंने पूरा कर दिया। लेकिन अब पूछा क्या है कि अगर वो सौ आदमी नहीं लगाता तो कितने दिन की देरी में खत्म होता। तो सबसे पहली बात तो भाई पैंतीस दिन का काम तो हो चुका था, अब जो पांच दिन का काम हुआ है वो 200 आदमियों ने किया है। जब 200 आदमी किसी काम को पांच दिन में करते हैं, भाई 200 आदमी है किसी काम को पांच दिन में करते हैं, तो अगर 100 आदमी नए लगाए वो नहीं लगाता तो 100 आदमी रहते हैं, यानी इसके आधे आदमी रहते, तो आधे आदमी रहते तो दिन ज्यादा लगते, कितने? दुगने लगते, तो दो गुने, क्योंकि नीचे वाला है वो ऊपर चला जाएगा, तो 10 दिन में पूरा होता। कितने दिन में पूरा होता? जो पांच दिन वाला काम था 10 दिन में पूरा होता। 35 दिन उन्होंने किया था, 10 दिन और लगते तो टोटल कितने दिन में पूरा होता? 45 दिन में पूरा होता। लेकिन हमसे ये नहीं पूछा कि काम कितने दिन में पूरा होता, हमसे पूछा है कितनी देरी से पूरा होता। 40 दिन में करना था, 45 दिन में होता, कितने दिन ज्यादा लगते? 5 दिन लगते। तो 5 दिन आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1। ये मैंने लिख के बता दिया, अब बिना पेन के करो भाई। सबसे पहली बात पता है, जैसे पढ़ा कि 35 दिन का काम हो चुका, 5 दिन का काम हुआ है, बचा हुआ है, ठीक है, उसमें क्या हुआ, 200 आदमी लगे तो 5 दिन में पूरा हुआ। 100 आदमी लगते तो कितने दिन में होता? दुगना समय लगता, 10 दिन में पूरा होता। 35 और 10 कितना होता? 45। 40 दिन में पूरा होना था काम, 45 दिन में हो रहा है, मतलब 5 दिन ज्यादा लग रहे हैं, 5 दिन आंसर। यही पूछा था कि कितने दिन ज्यादा लगेंगे, 5 दिन ज्यादा लगेंगे। चलो ये निकालो, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, ये बार बार रिपीट होता है, करिए, ठीक है। एक साइकिल चालक 140 मीटर त्रिज्या के वर्ताकार पथ पर साइकिल चलाकर 2 मिनट में चक्कर पूरा करता है, तो साइकिल चालक की औसत चाल क्या होगी? बहुत ही आसान है, ठीक है। क्या कर रहा है? वर्ताकार पथ, तो वर्ताकार पथ का क्या फॉर्मूला निकल जाएगा अपना, 2 पाई आर होता है, तो 2 गुना बाईस बटे सात गुना में आर कितना है, आर है 140, 7 से काटेंगे तो 20 पे, 44 दूनी 88 जीरो, कितना आ गया? 880 मीटर आ गया। जब 880 मीटर है, इधर लिख लेते हैं, चलो इसको काटते हैं, 880 मीटर है, ठीक है, वो क्या कर रहा है? 2 मिनट में कर रहा है। औसत क्या है? मीटर 1 मिनट का, तो 880 दो, दो मिनट में करता है तो 1 मिनट में क्या हो जाएगा? 440 मीटर पर मिनट, ठीक है। तो किसमें है? 440 मिनट मीटर पर मिनट, ठीक है, ओके, बस। चलो ये देखो, बहुत आसान, बहुत ही आसान भाई। अगर ये भी नहीं कर पा रहे तो इसका मतलब आप कुछ पढ़े ही नहीं। इसका मतलब क्या है कि आपने अभी तक कुछ पढ़ा ही नहीं है, ये भी नहीं सोल्व कर पा रहे तो चलो बिल्कुल बेसिक तरीके से बता देता हूं, क्योंकि जिन्होंने पढ़ा है वो इसको कर लेंगे, जिन्होंने नहीं पढ़ा उनको बेसिक से समझाना पड़ेगा।
कि एक व्यक्ति ने दो कलमों में से प्रत्येक को बारह में बेचा है, बारह में प्रत्येक को बेचा है, यानी एक बारह में बेचा है तो दो बेचे हैं, तो कितने रुपए में बेच दिया उन्होंने? चौबीस रुपए में उसको बेच दिया दोनों को। ठीक है, एक पर उसे बीस प्रतिशत का लाभ हुआ है, बारह में बेचने पर बीस प्रतिशत का लाभ हुआ, तो मैंने क्या बताया हुआ है, लाभ है वो सौ प्रतिशत में जुड़ जाता है, हानि है वो सौ में से घट जाती है। यानी बारह वो एक सौ बीस का मान आ गया, तो सौ का मान निकालेंगे क्योंकि हमें क्रय मूल्य पता होना चाहिए। भाई विक्रय मूल्य तो हमें पता है, क्रय मूल्य पता होगा तभी तो हम लाभ और हानि निकाल पाएंगे। तो निकालो कितने पे, दस पे, जीरो से जीरो कितना आ गया, दस आ गया, यानी दस रुपए क्रय मूल्य था एक का। तो दूसरा क्या है कि दूसरे पर बीस प्रतिशत की हानि हुई है, तो बारह रुपए में बेचने पर बीस प्रतिशत की हानि, हानि है तो सौ में से माइनस कर दो, अस्सी का मान है, और क्रय मूल्य क्या होता है सौ, बीस चौके अस्सी, बीस पंचे सौ, चार तीन बारह, कितना आ गया पंद्रह रुपए। तो इसका मतलब इसका क्रय मूल्य क्या है पंद्रह रुपए। पंद्रह रुपए में ये खरीदा, दस रुपए में ये खरीदा, दोनों मिलकर कितने रुपए में खरीदे, पच्चीस रुपए में। पच्चीस रुपए में किसी वस्तु को खरीदा, चौबीस रुपए में बेचा, ज्यादा में खरीदा कम में बेचा, हानि कितने की, पच्चीस में से चौबीस माइनस कर लो, पच्चीस माइनस चौबीस कितना आ जाएगा, एक रुपए की हानि। तो एक रुपए की हानि किसमें है, ऑप्शन नंबर सी में है। ठीक है, समझ में आ गया। बस सोल तो सभी ने कर लिया होगा जिन्होंने पढ़ा है, जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं उनको भी समझ में आ गया होगा। ये वाला देखो क्वेश्चंस, ये तो सेम एज it is वैसा ही है, हमने थोड़ी देर पहले किया था। ठीक है कि भाई ये हुआ है, इनकी कीमतों में इतने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, तो कुल खर्च में कितनी वृद्धि है ये बताना है, बस थोड़ा सा बदलाव कर दिया, बाकी तो सेम है, कोई दिक्कत नहीं है। आठ और क्या है, आठ ग्यारह और छह के अनुपात में है। ठीक है, कीमतों में इतने की वृद्धि हुई है तो हम जीरो लगा दे के, क्योंकि दस से गुना कर दिया, पिछली बार भी हमने ऐसे ही किया था। दस प्रतिशत निकालो, इसका दस प्रतिशत निकालेंगे कितना आ गया, आठ आ गया, तो कितना हो जाएगा, आठ जोड़ देंगे भाई अट्ठासी हो गया। उसके बाद बीस प्रतिशत निकालो, इसका बीस प्रतिशत निकालेंगे बाईस आ गया, तो इसमें बाईस जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ बत्तीस। उसके बाद तीस प्रतिशत निकालना है तो तीस प्रतिशत निकालेंगे अठारह आ गया, कितना हो गया अठहत्तर आ गया। तो पूछा है कि कितनी वृद्धि हुई है, पहले खर्चा कितने का हो रहा था जोड़ लो, एक सौ सत्तर और अस्सी दो सौ पचास, एक सौ सत्तर और अस्सी कितना हो गया दो सौ पचास हो गया। अब कितने का हो रहा है जोड़ो, यहां से कितना हो गया अस्सी, दो सौ दस, दो सौ नब्बे, दो सौ अट्ठानवे। ओके, कितना बड़ा है यहां पर देखो कितना बड़ा है, अड़तालीस रुपए, अड़तालीस रुपए बढ़ा है कितने में से, ढाई सौ पे से। कितना प्रतिशत बढ़ा है ये आपको बताना है। पच्चीस से दस पे, पच्चीस से चार पे, ठीक है, दो से काटो पांच पे, या काटो भी मत, ठीक है, क्या करो, काटो मत, क्यों? क्योंकि नीचे फिर दशमलव लगा देंगे, क्योंकि दशमलव में तो आंसर है ही, बस गुना कर दो और दशमलव लगा दो। आठ चौके बत्तीस, तीन सोलह और तीन उन्नीस, एक दशमलव लगाओगे उन्नीस दशमलव दो प्रतिशत, किसमें है? ऑप्शन नंबर सी में है, ठीक है आंसर। पिछले वाले में और इसमें क्या फर्क था, बस यही कि लास्ट में थोड़ा सा और पूछ लिया गया है। ये निकालो, इसके दो तरीके हैं। चक्रवृद्धि ब्याज पढ़ाया ना मैंने बहुत अच्छे से, कैसे, पहला एक बेसिक तरीका है, ठीक है, जिससे सोल्व करते हैं वो मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। फिर थोड़ा सा अगर समय बचाना है, कैसे करना है पेपर में, वो तरीका भी बताऊंगा। भाई ये क्या है, इतना हो जाता है कि बारह हजार रुपए की राशि है, दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से, ठीक है, इतनी हो जाती है। तो आपको समय बताना है कि कितने समय में होगी। तो क्या फॉर्मूला अपना, अमाउंट ए बराबर P into one plus R बटे हंड्रेड और इंटू में टी, यही है। अमाउंट कितनी दी गई है, पंद्रह हजार नौ सौ बहत्तर, ये कितना दिया गया है बारह हजार, वन प्लस are दर कितनी है दस है, तो एक प्लस दस बटे सौ, और टाइम तो अपने को निकालना ही है, कितनी हो जाएगी, जीरो से जीरो कैंसिल होगी, दस एक दस और एक ग्यारह बटे दस, तो इसके स्थान पर हम ग्यारह बटे दस लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसके स्थान पर क्या लिख देंगे, ग्यारह बटे दस हम यहां पर लिख देंगे, तो ग्यारह बटे दस हमने लिख दिया, ये इस बटे में चला जाएगा, बारह हजार इसके बटे में चला गया है, तो यहां से ये हट जाएगा, इसके बटे में चला गया, ठीक है। यहां पर भी आपको पता है जो इधर होता है वो यही यहीं पर बनता है, तो यहां पर बनाओ तो ये बारह से कट जाएगा, कितने से कट जाएगा, मेरे हिसाब से बारह से कट जाएगा ये, ठीक है। बारह से काटेंगे, बारह कम बारह हजार बच गया, इसको बारह से काटोगे तो बारह कम बारह ये तेरह सौ इकतीस आ जाएगा इधर। ये तेरह से इकतीस क्या होता है, ग्यारह का क्यूब और ये दस का क्यूब, तो इधर क्या आ गया, ग्यारह बटे दस का क्यूब आ गया दोनों तरफ, तो ये क्या है, टी का मान कितना आ गया तीन, समय कितना आ गया तीन वर्ष। ओके, इस तरीके से करना है, ठीक है, इस तरीके से। दूसरा तरीका सर जी आप बता रहे थे, ये तो बेसिक है, ये तो सभी को आता है और सभी मैंने सोल्व भी कर दिया आंसर, ठीक है, ये सभी को आता है। दूसरा चैंपियन वाला तरीका कौन सा है जिससे आप इसको कम समय में कर सकते हो। देखिए आपको पता है कि बारह हजार से बारह हजार से कितना हो गया, पंद्रह हजार नौ सौ बहत्तर हो गया, तो पंद्रह हजार नौ सौ बहत्तर हो गया, इसका मतलब क्या है, लगभग चार हजार बढ़ चुका है, लगभग चार हजार है, तीन हजार नौ सौ बहत्तर है, चार हजार है, ठीक है। तो ये इसका कितना प्रतिशत है, एक बटे तीन यानी तैतीस प्रतिशत, ठीक है, समथिंग तैतीस आएगा, तैतीस प्रतिशत। जब एक साल में दस प्रतिशत का ब्याज मिलता है, एक साल में दस का मिलता है, अगर मान लो सिंपल भी होता, साधारण ब्याज भी होता, एक साल में दस का मिलता है, ठीक है, दो में कितना का मिलता, बीस का, ठीक है, तो एक वर्ष तो होगा नहीं, क्योंकि ब्याज कितना मिल रहा है भाई, तैतीस का मिल रहा है ना, तैतीस के समथिंग, तो एक साल में होगा नहीं। दो साल में तो क्या होता, बीस प्रतिशत ही होता, तो वो भी नहीं होगा। चार साल में क्या होगा, चालीस प्रतिशत हो जाएगा, सिंपल सिंपल सही, लेकिन ये तो चक्रवृद्धि ब्याज है तो चालीस से भी ज्यादा जाएगा, तो ये भी नहीं हो सकता। बच गया कौन सा ये? और वैसे देख लो कि तीन साल में तीस प्रतिशत हो गया, बाकी जो एक्स्ट्रा है वो चक्रवृद्धि ब्याज की वजह से आ रहा है, ठीक है, तो ऐसे कर सकते हो। ये देखो रेलगाड़ी वाले दो क्वेश्चन आए हैं भाई, ये बहुत अच्छा चैप्टर मुझे लगा है, ठीक है, दो क्वेश्चन आए हैं इससे पेपर में, देख लो कि समान लंबाई की दो रेलगाड़ियां समांतर पटरियों पर विपरीत दिशाओं में चौवन और नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है। इस बार क्या है, विपरीत, मैंने पहले बताया थोड़ी देर पहले कि विपरीत होगी भाई, एक इधर जा रही है दूसरी इधर आ रही है, विपरीत है तो जुट जाएगी स्पीड। चौवन है प्लस में नब्बे है, दोनों जोड़ दो कितनी होगी, एक सौ चौवालीस किलोमीटर प्रति घंटा क्या होगी, स्पीड हो गई, ठीक है, ओके। उसके बाद कितनी, बारह सेकंड में एक दूसरे को पार करती है, तो इसकी स्पीड मीटर पर सेकंड में बनानी पड़ेगी। एक सौ चौवालीस है, छोटा बनाना है तो पांच बटे अठारह करना पड़ेगा अपने को, पांच बटे अठारह से गुना करना पड़ेगा, ठीक है। और इसके बाद क्या है, तो प्रत्येक रेलगाड़ी की लंबाई बतानी है, कैसे निकालेंगे। और ये बोला है ना कि समान लंबाई की दो रेलगाड़ियां हैं, यानी कि दोनों की लंबाई क्या है, बराबर है, तो ये निकाल लो। और समय कितना है, बारह सेकंड का, तो गुना में बारह भी कर लो, क्योंकि ये क्या आएगा, मीटर पर सेकंड आएगा, उसको हमें बारह से गुना करना पड़ेगा। छह तिया अठारह, छह दूनी बारह, उसके बाद कट रहा है, तीन से कट रहा है, काट दो इसको, तीन चौके बारह, तीन अंठे चौबीस, ठीक है, पांच दूनी दस और इसको गुना कर दो, अड़तालीस गुना दस कितना आ जाएगा, चार सौ अस्सी। चार सौ अस्सी क्या है, दोनों की लंबाई है, क्योंकि दोनों की लंबाई को पार करना है, लेकिन दोनों बराबर हैं तो इसको दो से डिवाइड कर दो, एक की लंबाई कितनी आ जाएगी, दो सौ चालीस मीटर, और वो कितनी दी हुई है, ऑप्शन नंबर ए में दी हुई है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन निकालिए, निकालिए भाई कि सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक गोलाकार पानी की टंकी को पेंट करने की लागत क्या आने वाली है। यदि पेंटिंग की लागत कितनी है, चार पॉइंट पांच सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो निकालो भाई, ठीक है, निकालिए सभी स्टूडेंट। जैसे अगर आप निकालोगे तभी तो सोल्व होगा, तभी तो सोल्व कर पाओगे।
ठीक है, गोलाकार का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है नहीं पता, चलो लिख देते हैं। पाई आर स्क्वायर, चार गुना बाईस बटे सात गुना आर कितना है अपना, सात दिया गया है, सात गुना सात, सात से सात कैंसिल हो गया, ठीक है। और बाईस आते एक सौ चौवन को चार से गुना करो, एक सौ चौवन गुना चार कितना आ गया, चार चौके सोलह, एक बीस और एक इक्कीस, ठीक है, चार दो छह कितना आ गया, छह सौ सोलह, ठीक है, छह सौ सोलह आ गया। छह सौ सोलह सेंटीमीटर में दिया हुआ तो सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा, लिख देते हैं सेंटीमीटर स्क्वायर। ये क्या आ गया, क्षेत्रफल आ गया। लेकिन क्या बोला है कि एक सेंटीमीटर की लागत कितनी है, चार पॉइंट पांच रुपए, तो टोटल लागत बताना है। छह सौ सोलह को चार पॉइंट पांच से गुना कर दो, दशमलव हटाएंगे बटे में दस आ गया, ठीक है। बस इसको गुना कर दो और दशमलव लगा दो, ठीक है। तो कौन सा आएगा भाई, गुना करना है और दशमलव लगाना है, क्या बताओ मुझे करना पड़ेगा, चलो कर देता हूं, वरना बोलोगे सर जी आपने नहीं किया। इधर से आ गया जीरो, तीस पांच तीन आठ, ठीक है तीस, ये कितना आ गया, छह चौके चौबीस, दो चार दो छह और चौबीस, जीरो दो सात और सात और दो, ये तो लग गया सत्ताईस बहत्तर, कितने में है सत्ताईस बहत्तर, ऑप्शन नंबर बी में, ठीक है। और इसमें पाई का मान दिया गया था बाईस बटे सात ही लेना है, ठीक है, बाईस बटे सात ही रहता है। कभी कभार बोल सकता है थ्री पॉइंट वन फोर लो, लेकिन जब बोलेगा तभी लेना है, वरना बाईस पॉइंट बाईस बटे सात ही लेना है अपने को। ये वाला क्वेश्चन, उन्नीस वाला क्वेश्चन, हर क्लास में एक क्वेश्चन आपसे पूछने वाला हूं, तो ये क्वेश्चन आपको सोल्व करना है। क्यों? क्योंकि पता नहीं मैं कितने करवाया और ये बार बार एग्जाम्स में रिपीट होता है। और SSC GD में मतलब ये समझ लो कि जितने भी शिफ्ट थी उनमें से आधे में ये रिपीट हुआ है। इसका आंसर कमेंट सेक्शन में मुझे चाहिए, मैं देखता हूं कितने स्टूडेंट इसका आंसर करते हैं, ठीक है। चलो आज का लास्ट क्वेश्चन है बीसवां, कि दो संख्याओं का एलसीएम है और एचसीएफ है बत्तीस और एक सौ बानवे है, तो संख्याओं में एक संख्या चौसठ है, तो दोनों संख्याओं के बीच अंतर बताना है। क्या फॉर्मूला है भाई? पहले दूसरी संख्या निकालनी पड़ेगी तभी तो अंतर निकालेंगे। तो क्या फॉर्मूला है? एलसीएम गुना एचसीएफ। पता नहीं मैंने कितनी बार बताया आपको, पहली संख्या गुना में क्या है दूसरी संख्या, ठीक है। तो एलसीएम एचसीएफ कितना है? बत्तीस गुना में एक सौ बानवे, दूसरी संख्या निकालेंगे, पहली संख्या इसकी बटे में आ जाएगी चौसठ है, बत्तीस दूनी चौसठ, दो से काटेंगे, दो नीम अठारह, एक, दो छिकी बारह, छियानवे। दूसरी संख्या कितनी आ गई? छियानवे। दूसरी संख्या कितनी आ गई है? छियानवे आ गई है। पहली कितनी थी? चौसठ। अंतर पूछा है तो घटा दो, दो आ गया यहां से और यहां से तीन आ गया, अंतर कितने का? बत्तीस का। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों यहीं पे आपका पेपर समाप्त होता है। मैंने 20 में से 19 क्वेश्चन आपको सोल्व करवा दिए हैं। बाकी एक क्वेश्चन मैंने पूछा है आपसे, उसका आपको आंसर कमेंट सेक्शन में देना है। अगर ये वीडियो पसंद आया तो ये चीजें कर सकते हो, आपका मन है। अगर आपको अच्छा लगता है कर सकते हो, मैंने अपना काम कर दिया है, या आपका काम है। अगर आप सपोर्ट करना चाहते हो, आप चाहते हो कि हम ज्यादा स्टूडेंट तक पहुंचे, तो आप ये कर देना, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जो भी करो कर देना। लेकिन अगर आप नोटिफिकेशन चाहते हो तो जो ये बेल है ना, नोटिफिकेशन बेल, इसको जरूर दबा लेना। ठीक है, तो वीडियो पसंद आया लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you so much, all the best.